हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल happy online study में। तो आज ssc chsl का एग्ज़ाम जो कि 17 मार्च को हुआ, सभी शिफ्ट खत्म हो गए। तो इस वीडियो में आप लोग को सभी शिफ्ट का क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जो कि Gk/Gs और करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो आप लोग शुरू से अंत तक देखिए कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं एग्जाम में। तो जिसका एग्ज़ाम होने वाला है तो वीडियो को देख कर जाएँ किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो चलिए चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ, फटाफट देखते हैं कौन सा क्वेश्चन पूछा जा रहा है। रेल कोच फैक्ट्री कहाँ है? तो आपका राइट आंसर होगा कपूरथला। दूसरा क्वेश्चन है, सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? तो आपका राइट आंसर होगा मुंडक उपनिषद। मुंडक उपनिषद से सत्यमेव जयते लिया गया है। हीराकुंड बांध या डैम कहाँ स्थित है?
स्थित है? तो हीराकुंड डैम उड़ीसा में है, जो कि महानदी पे है।
तो आपका राइट आंसर होगा उड़ीसा। और उड़ीसा में किस नदी पे पूछ दिया तो आपका राइट आंसर हो जाएगा महानदी पर। महानदी पर हीराकुंड डैम स्थित है। कुमायूं हिमालय किन दो नदियों पर है? तो आपका राइट आंसर होगा सतलज और काली नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, अंधकार का युग पुस्तक के लेखक कौन है? तो आपका राइट आंसर होगा शशि थरूर। दक्षिण पश्चिम रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा हुबली, जो कि कर्नाटक में पड़ता है। विटामिन बी के कितने ग्रुप हैं? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा आठ। आठ ग्रुप हैं, B one, B two, B three, इस टाइप से आठ ग्रुप होते हैं। कर्णम मल्लेश्वरी ने किस वर्ष में पद्मश्री प्राप्त की? तो आपका राइट आंसर होगा 1999। राष्ट्रपति भवन किस वर्ष पूरा हुआ? तो आपका राइट आंसर होगा 1931। राष्ट्रपति भवन का पहले नाम था वायसराय भवन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुलेला गोपीचंद अकादमी कहाँ स्थित है? तो आपका राइट आंसर होगा हैदराबाद, जो कि तेलंगाना में, तेलंगाना में बैडमिंटन प्रशिक्षण केंद्र है। जी का मान क्या है? जी का मान पूछा था तो आपका राइट आंसर हो जाएगा 9.8 एम पर सेकेंड। नरेंद्र मोदी जीवन पर आधारित पुस्तक का क्या नाम है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कर्म योद्धा ग्रंथ, कर्म योद्धा ग्रंथ। कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा एलन ऑक्टेवियन ह्यूम। तो चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, फटाफट देखते हैं। लद्दाख में कितने जिले हैं? तो आपका राइट आंसर होगा दो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अबी अली को इस साल शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया, तो वो कौन है या कहाँ के हैं? तो आपका राइट आंसर होगा इथोपिया के वो प्रधानमंत्री हैं। झारखंड के स्पीकर का क्या नाम है, ये पूछा गया था, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा रविंद्रनाथ महतो। रविंद्रनाथ महतो जो कि झारखंड के स्पीकर हैं, जिसे हम वक्ता कहते हैं हिंदी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचशील संधि किस देशों के बीच हुई? तो आपका राइट आंसर होगा भारत और चीन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृषि मूल्य का आकलन कौन करता है? तो आपका राइट आंसर होगा agriculture cost and prices commission. Next question है, कब चौवालीसवें संशोधन में संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार की सूची से हटा दिया गया? तो आपका राइट आंसर हो जाता 1978। जनवरी 2020 में किन देशों ने ऊंट को मारने का आदेश दिया? तो आपका राइट आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। बारहवीं पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या है? तो आपका राइट आंसर होगा 2012 से 17। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेर शाह सूरी का मकबरा कहाँ है? तो आपका राइट आंसर होगा सासाराम, जो कि सासाराम बिहार में पड़ता है। दुनिया के 30 सबसे प्रदूषित शहरों में 21 भारत का है, जो सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है ये पूछा गया था। तो आपका राइट आंसर होगा गाजियाबाद। गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेरा एक्ट को भारत में किसके द्वारा प्रतिस्थापित किया गया या रिप्लेस किया गया? तो आपका राइट आंसर होगा फेमा। फेमा का फुल फॉर्म होता है फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट। अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संघर्ष की वीरांगना महारानी लक्ष्मी की जन्मस्थली कहाँ है? तो आपका राइट आंसर हो जाता वाराणसी। वाराणसी इसका जन्मस्थल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहमनी राज्य कब स्थापित किया गया? बहमनी राज्य कब स्थापित किया गया? तो चौदहवीं शताब्दी में किया गया, जो कि मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा किया गया। उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है? तो उपराष्ट्रपति का चुनाव लोकसभा सदस्य और राज्यसभा के सदस्य दोनों मिलकर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नील कृषकों की दुर्दशा पर लिखी गई पुस्तक नील दर्पण के लेखक कौन है? तो आपका राइट आंसर होगा दीनबंधु मित्र। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि इसरो का गठन कब हुआ? तो आपका राइट आंसर होगा उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी। इसके चेयरमैन कौन है? तो आप लोग कमेंट के माध्यम से बताइए। एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम किस पंचवर्षीय योजना में शुरू हुई? तो आपका राइट आंसर हो जाता छठी पंचवर्षीय योजना। छठी पंचवर्षीय योजना में शुरू की गई थी। भारत सरकार कार्यक्रम कार्यविधि भारत का मुख्य न्यायाधीश के ऊपर कौन है? तो आपका राइट आंसर होगा पूर्व राष्ट्रपति होते हैं। मुख्य न्यायाधीश से ऊपर पूर्व राष्ट्रपति होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजबारी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो आपका राइट आंसर होगा त्रिपुरा। दक्षिण भारत का पॉली गार कौन था? तो आपका राइट आंसर होगा क्षेत्रीय प्रशासनिक और सैन्य नियंत्रण।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय अक्षय ऊर्जा दिवस कब मनाया जाता है? तो आपका राइट आंसर होगा 20 अगस्त। 20 अगस्त को इंडियन अक्षय एनर्जी डे मनाया जाता है। अमेजन वन किस महाद्वीप में है? तो आपका राइट आंसर होगा दक्षिण अमेरिका में। अमेजन में बहुत बड़ी आग लगी है, इस तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन और भी पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउंट पास भारत, चीन और म्यांमार त्रिकोणीय जंक्शन बनाता है, तो वो कहाँ बनाता है? तो दीफुला के पास। ओमेगा मिशन हिल विश्व कप संबंधित है, तो आपका राइट आंसर होगा गोल्फ, गोल्फ से संबंधित है। कौन गैर धातु एक तरल है? तो आपका राइट आंसर होगा ब्रोमीन। गैर धातु पूछा गया है, अगर धातु पूछा जाता तो आपका राइट आंसर हो जाता पारा। रक्त समूह की खोज किसने की थी? तो आपका राइट आंसर होगा कार्ल लैंडस्टीनर, जो कि रक्त समूह की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिलाओं के यात्रा पर प्रतिबंध कौन सा देश हटाया? तो आपका राइट आंसर होगा सऊदी अरब। सऊदी अरब जो कि महिलाओं के यात्रा पर प्रतिबंध हटा लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरो मनी पत्रिका ने किस बैंक को विश्व का सबसे बेस्ट बैंक का नाम दिया? तो आपका राइट आंसर होगा डीबीएस बैंक। डीबीएस बैंक को हम कह सकते हैं डेवलपमेंट बैंक ऑफ सिंगापुर। अब आपको बताना है कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पड़ता है कमेंट के माध्यम से, क्योंकि नेक्स्ट एग्जाम में पूछे जा सकते हैं यहाँ से क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनजीटी ने राज्य सरकार को निर्देश दिया है कि दीपोर झील का पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र को घोषित किया, तो वो किस राज्य में है? तो आपका राइट आंसर होगा असम, जो कि असम में पड़ता है। और आपको कमेंट के माध्यम से बताना है कि एनजीटी का फुल फॉर्म क्या होता है। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। मानव की खोपड़ी में कितनी हड्डी होती है? तो आपका राइट आंसर होगा 28, 28 हड्डी होती है जो कि मानव की खोपड़ी में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखते हैं। एक सौ उनतीस में डुरंड कप किसने जीता? तो आपका राइट आंसर होगा गोकुलम केरल। किसे हरा कर जीता? तो आपको ये भी याद रखना है क्योंकि नेक्स्ट के एग्जाम में पूछ सकते हैं कि कौन किसे हराया। तो आपका राइट आंसर होगा मोहन बगान को हराकर ये एक सौ उनतीस में डुरंड कप जीता। कोमोलिका बारी किस खेल से संबंधित है? तो आपका राइट आंसर होगा तीरंदाजी। तो आप लोग खेल से संबंधित जितने भी शब्द हैं तो आप लोग वहां से देख के जाएं, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। दुनिया का पहला तैरता परमाणु रिएक्टर किसने लॉन्च किया था? तो आपका राइट आंसर होगा रसिया ने लॉन्च किया था, जो कि दुनिया का सबसे पहला परमाणु रिएक्टर लॉन्च किया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो आपका राइट आंसर होगा 28 फरवरी। दिवस से भी सभी शिफ्ट में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो आपको दिवस से क्वेश्चन देख के जाना चाहिए। इसका थीम क्या था ये भी पूछ सकते हैं, तो आपका राइट आंसर होगा विज्ञान में महिलाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बीसीसीआई के चेयरमैन कौन है? बीसीसीआई के चेयरमैन कौन है? तो आपका राइट आंसर होगा सौरभ गांगुली। तो आपको बताना है कि आईसीसी के चेयरमैन कौन है कमेंट के माध्यम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रयान टू का वजन कितना था? तो आपका राइट आंसर होगा two three seven nine K G gram. Ozone दिवस कब मनाया जाता है? तो आपका राइट आंसर हो जाता सोलह सितंबर को। यस बैंक के सीईओ कौन है? तो आपका राइट आंसर होगा रवनीत गिल। यूनिसेफ का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो या कब मनाया या कब स्थापना हुआ? तो आपका राइट आंसर होगा ग्यारह दिसंबर। और वर्ष पूछ ले तो उन्नीस सौ छियालीस में। पानी में घुलनशील कौन सी विटामिन है? तो आप लोग को याद होगा कि बी और सी घुलनशील है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन निवल बराबर कितने होते हैं? तो आपका राइट आंसर होगा फोर बीट के बराबर। यूक्रेन के राष्ट्रपति कौन है? तो आपका राइट आंसर होगा व्लादिमीर जेलेंस्की। उत्तर प्रदेश में लोकसभा में कुल कितनी सीट होते हैं या हैं? तो आपका राइट आंसर होगा अस्सी। तो ये सभी थे आज पूछे गए सारे सवाल जो कि पहले हम लोग कराएं। थर्ड शिफ्ट का क्वेश्चन था, उसके बाद सेकंड शिफ्ट का क्वेश्चन था, उसके बाद फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन था। फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन पे वीडियो हम बना चुके हैं ऑलरेडी, और भी क्वेश्चन उसमें है तो आप लोग वो वीडियो नहीं देखे हैं तो जाके क्वेश्चन देख सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी को थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, बेस्ट ऑफ लक।